Hello friends, welcome to Bablee Kitchen. कैसे हैं आप? आशा करती हूँ कि आप सब सेहतमंद और खुशहाल होंगे। आज हम वड़ा बनाएंगे जो कि आप sambar के साथ खाते हैं और ये बहुत टेस्टी लगता है। चाहे आप इसको दही में भी डाल सकते हैं भल्ले की तरह, जैसे मर्ज़ी चाहे आप वैसे इसको खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इसको।
चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन क्लिक करें और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर दें। इससे सबसे पहले वीडियो आपके पास पहुंचेगी।
वड़ा बनाने के लिए हमने एक कप जो धुली हुई दाल होती है बिना छिलके की urad की दाल, वो हमने ली है, जिसको मैंने रात को भिगो के रख दिया था और सुबह तक ये देखिए इतनी फूल चुकी है। और इसके अंदर डालने के लिए मैंने तीन चार हरी मिर्चें जिसको बारीक बारीक काट लिया है, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने इस तरह से बारीक बारीक काटा है और थोड़ा सा हरा धनिया जिसको धो के साफ़ करके इस तरह काट के रख लिया है। अब हम सबसे पहले दाल का पानी सारा निकाल देंगे और अच्छी तरह से दाल को धो लेंगे। उसके बाद हम दाल को मिक्सिंग जार में डाल के ग्राइंड करेंगे। पहले मैं आधी दाल डाल दूंगी, इसको ग्राइंड करेंगे। पानी नहीं डालना आपने बिल्कुल भी, और इसको रुक रुक के आप चलाएं। अगर आपको लगे कि ये बहुत स्टिकी सी दाल होती है और दाल चिपक गई है तो आप एक चम्मच इसमें पानी डाल सकते हैं। पानी ज़्यादा नहीं डालना हमने। इसी तरह से हम बाकी की जो दाल है उसको भी ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए मैंने सारी दाल एक बाउल में निकाल दी है। और ये इस तरह की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए, थोड़ी सी गाढ़ी चाहिए, पतली नहीं चाहिए। और इसको हम हाथ से दस मिनट तक अच्छी तरह से फेंट लेंगे ताकि ये हमारा जो बैटर है ये फ्लफ़ी हो जाए और इससे हमारे वड़े जो हैं वो बहुत सॉफ्ट बनेंगे। दस मिनट तक हमने इसको अच्छी तरह से फेंटना है, जितनी देर की ये फ्लफ़ी ना हो जाए। इससे हमारे वड़े जो हैं वो बहुत सॉफ्ट बनेंगे, फूले फूले बनेंगे। और कितनी देर आपने फेंटना है इसको चेक करने का भी एक तरीका है। आप एक कटोरी में पानी ले लें और उसके अंदर थोड़ा सा बैटर डाल के देख लें। अगर तो बैटर आपका ऊपर तैर रहा है तो इसका मतलब कि हमारा जो वड़े का बैटर है वो बिल्कुल सही फेंट गया है। और अगर वो नीचे बैठ जाता है तो फिर आप इसको दो तीन मिनट और फेंट सकते हैं। ये देखिए मैंने इसको डाल के दिखाया, ये बिल्कुल पानी के ऊपर तैर रहा है। ये एक बार और आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए नीचे नहीं बैठना चाहिए। अगर ये नीचे बैठ गया तो आप इसको थोड़ा सा और फेंट लें दो चार मिनट। बस इसको इस तरह से आपने चेक करना है। ये हमारा बैटर अच्छी तरह से वड़े के लिए तैयार हो गया है। अब हम इसमें जो काटा हुआ अदरक बारीक बारीक, हरी मिर्चें और धनिया डाल देंगे। बहुत ज़्यादा इसमें मसाले नहीं डलते, सिर्फ आधा चम्मच jeera, नमक स्वाद के अनुसार आधा चम्मच नमक डाला है इसमें और वन फोर्थ चम्मच hing डाल देंगे। hing डालने, क्योंकि दाल जो है ये थोड़ी बादी होती है तो इसके अंदर hing डालनी ज़रूरी है, नहीं तो गैस करती है। कई लोग इसमें प्याज भी डाल देते हैं बारीक बारीक काट के, वो आपकी अपनी इच्छा है, अगर आप डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। अब इसको हम फिर थोड़ा फेंट लेंगे। बस ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें मैंने थोड़े से मेरे पास कड़ी पत्ता थे, जिसको मैंने इस तरह से आठ दस पत्ते बारीक बारीक काट लिया है, इससे इसका फ्लेवर बढ़िया आ जाएगा। हाँ, बस इसको मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लें और ये हमारा बैटर तैयार हो गया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर तेल गर्म होने के लिए रख देंगे और जितना आपने वड़ा बनाना है उतना आपने बैटर हाथ में लेना है। पहले हाथ को अच्छी तरह से पानी से गीला कर लें और फिर उसके साथ दूसरे हाथ से इसको गोल कर लें अच्छी तरह से। जितना आपने वड़ा लेना है उतना ही बैटर लें आप और इसको फिंगर की सहायता से बीच में एक होल कर लें इस तरह से बड़ा सा, और दूसरे हाथ से आराम से उठा के आप इसको आराम से आप डाल सकते हैं। ये देखिए, और जो जो वड़ा हमारा fry होता जा रहा है वो देखिए ऊपर तैर के आ रहा है और वो फूल भी रहा है, कितना कितना फ्लफ़ी हो गया है। अपने आप ऊपर चल के आ जाएंगे, ये तैर के आ जाएंगे। फ्लेम आप जो है लो टू मीडियम ही रखें। अब इसको हम थोड़ा सा ब्राउन होने तक, गोल्डन ब्राउन होने तक, Crispy होने तक fry करेंगे और तभी ये अंदर से बढ़िया fry होंगे। अगर सेक तेज़ होगा तो फिर ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और बाहर से तो fry हो जाएंगे, ब्राउन हो जाएंगे। तो हमने इसको मीडियम टू स्लो पे ही इसको fry करना है। ये देखिए इस तरह का कलर आ जाना चाहिए, ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कलर आ गया। इसी तरह से हम बाकी के वड़े भी बना के रख लेंगे। ये देखिए आपको मैं इसकी आवाज़ सुनाती हूँ। ये देखिए कितनी Crispy आवाज़ है, बहुत ही Crispy बन के तैयार हुए हैं। और जितने ऊपर से Crispy हैं अंदर से ये उतने ही सॉफ्ट हैं। ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सॉफ्ट जालीदार अंदर से बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। आप इसको sambar के साथ या सिर्फ नारियल की chutney के साथ, सॉस किसी के साथ भी सर्व करेंगे, बहुत स्वाद लगेगा। ये मेरी नारियल की chutney और साथ में वड़े खाएंगे आप तो मज़ा आ जाएगा। आप अगर आपको मेरी ये वड़े वाली recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन क्लिक करना ना भूलें। राइट हैंड पे बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंच सके और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you and have a nice day. Next recipe में फिर मिलते हैं।